प्यारे विद्यार्थियों, आज का टॉपिक है समाजशास्त्र विज्ञान क्यों, अर्थात समाजशास्त्र की प्रकृति वैज्ञानिक क्यों है। ऑगस्ट काम्टे ने समाजशास्त्र को विज्ञान माना है। समाजशास्त्र के विज्ञान है क्योंकि इसमें वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है। अवलोकन विधि की सहायता से तथ्य एकत्रित किए जाते हैं, इन्हें व्यवस्थित और क्रमबद्ध किया जाता है, पक्षपात रहित होकर निष्कर्ष निकाले जाते हैं तथा सिद्धांतों का निर्माण किया जाता है। समाजशास्त्र को विज्ञान मानने का प्रमुख आधार समाजशास्त्र को विज्ञान मानने का प्रमुख आधार या कसौटियाँ जो इस प्रकार की हैं। पहला, समाजशास्त्र ज्ञान का आधार वैज्ञानिक पद्धति। समाजशास्त्र तथ्यों के संकलन के लिए वैज्ञानिक पद्धति को काम में लेता है। मूर्त और अमूर्त सामाजिक तथ्यों के अध्ययन के लिए समाजशास्त्र विभिन्न वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग करता है। उदाहरण के रूप में समाजशास्त्र में ज्ञान प्राप्त करने या तथ्य एकत्रित करने हेतु समाजमिति, अवलोकन पद्धति, अनुसूची अथवा प्रश्नावली पद्धति, सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति, व्यक्तिक जीवन पद्धति, सांख्यिकीय पद्धति, साक्षात्कार पद्धति, ऐतिहासिक पद्धति आदि का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए समाजशास्त्र का जो ज्ञान है इसका आधार वैज्ञानिक पद्धति है। नंबर दो, समाजशास्त्र में अवलोकन द्वारा तथ्यों को एकत्रित किया जाता है। विज्ञान की प्रमुख विशेषता अवलोकन है और समाजशास्त्र में अवलोकन के द्वारा तथ्यों का एकत्रित किया जाता है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि समाजशास्त्र की प्रकृति वैज्ञानिक है। समाजशास्त्र को विज्ञान मानने का एक अन्य आधार अनुसंधानकर्ता के द्वारा तथ्यों के संकलन हेतु प्रत्यक्ष निरीक्षण और अवलोकन करना है। समाजशास्त्र में काल्पनिक या दार्शनिक विचारों को कोई स्थान नहीं दिया जाता। इसमें तो अध्ययनकर्ता स्वयं घटना स्थल पर पहुंचकर घटनाओं का निरीक्षण और तथ्यों का संकलन करता है। समाजशास्त्र में तथ्यों का वर्गीकरण विश्लेषण किया जाता है।
असंबद्ध या बिखरे हुए आंकड़ों या तथ्यों के आधार पर कोई वैज्ञानिक निष्कर्ष निकालना संभव नहीं है। सही निष्कर्ष निकालने के लिए यह आवश्यक है कि प्राप्त तथ्यों को व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध किया जाए। इसके लिए तथ्यों को समानता के आधार पर विभिन्न वर्गों में बांटा जाता है। यह कार्य वर्गीकरण के अंतर्गत आता है। इसके पश्चात तथ्यों का सावधानी पूर्वक विश्लेषण किया जाता है। समाजशास्त्र को विज्ञान मानने का एक प्रमुख कारण यह है कि इसमें सही निष्कर्षों तक पहुँचने के लिए तथ्यों का वर्गीकरण विश्लेषण किया जाता है। इसके बाद समाजशास्त्र में क्या है का वर्णन किया जाता है। अन्य शब्दों में समाजशास्त्र में सामाजिक घटनाओं की विवेचना की जाती है। यह शास्त्र इस बात पर विचार नहीं करता कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। ये तो घटनाओं या तथ्यों का यथार्थ चित्रण करता है कि वे जिस रूप में है उनका ठीक उसी रूप में चित्रण करता है। यह तो क्या है का उल्लेख करता है, क्या होना चाहिए इस पर कोई बल नहीं देता। जो विज्ञान या शास्त्र क्या है के अध्ययन पर बल देता है तो निश्चित रूप से हम ये कह सकते हैं कि उसकी प्रकृति वैज्ञानिक है। इसके बाद समाजशास्त्र में कार्यकारण संबंधों की विवेचना की जाती है। समाजशास्त्र क्या है का वर्णन करने करके ही संतुष्ट नहीं हो जाता। इसमें तो घटनाओं, तथ्यों और विभिन्न समस्याओं के कार्यकारण संबंधों को जानने का प्रयत्न किया जाता है। यह शास्त्र तो किसी घटना या समस्या के पीछे छिपे कारणों की खोज करता रहता है। यह तो यह मानकर चलता है कि कोई भी घटना जादुई चमत्कार के से घटित नहीं होकर कुछ विशिष्ट कारणों से घटित होती है, जिसका पता लगाना समाजशास्त्रीय का दायित्व है। कार्ल मार्क्स का वर्ग संघर्ष का सिद्धांत या दुर्खीम का आत्महत्या का सिद्धांत कार्य कारण के संबंधों को स्पष्ट करते हैं कि अमुक घटना का अमुक परिणाम होता है। यह कार्यकारण संबंधों के आधार पर सिद्धांत बने हुए हैं। इसके बाद समाजशास्त्र में सिद्धांतों की स्थापना की जाती है, अर्थात समाजशास्त्र में थ्योरी बिल्डिंग भी की होती है, नए नए सिद्धांत बनते हैं। तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि समाजशास्त्र की प्रकृति वैज्ञानिक है। समाजशास्त्र में कार्यकारण संबंधों की विवेचना की जाती है, तथ्यों या घटनाओं के पारस्परिक संबंध ज्ञात किए जाते हैं, वर्गीकरण तथा विश्लेषण किया जाता है और तत्पश्चात सामान्य निष्कर्ष निकाले जाते हैं। इन निष्कर्षों के आधार पर ही समाजशास्त्रीय सिद्धांत या वैज्ञानिक नियम बनाए जाते हैं। समाजशास्त्रीय सिद्धांतों की पुनर्परीक्षा संभव है।
समाजशास्त्र भी भौतिक शास्त्र या रसायन शास्त्र के समान ही अपने सिद्धांत या नियमों की परीक्षा एवं पुनर्परीक्षा करने में सक्षम है। इसमें वैज्ञानिक पद्धति की सहायता से तथ्य एकत्रित किए जाते हैं और इस पद्धति से प्राप्त तथ्यों की विशेषता यही है कि इनकी प्रामाणिकता की जाँच की जा सकती है। प्रमुख समाजशास्त्रीय सिद्धांतों की जाँच करना वास्तव में संभव है। समाजशास्त्र के सिद्धांत सार्वभौमिक है। समाजशास्त्र वैज्ञानिक पद्धति को काम में लेता हुआ जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन करता है, वे सार्वभौमिक प्रकृति के होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि यदि परिस्थितियाँ समान रहें तो समाजशास्त्रीय सिद्धांत विभिन्न समाज और कालों में खरे उतरते हैं। समाजशास्त्र में भविष्यवाणी करने की क्षमता है। विज्ञान की एक प्रमुख विशेषता है भविष्यवाणी करना, और समाजशास्त्र में ऐसा संभव है। समाजशास्त्र इस कारण भी विज्ञान माना जाता है कि क्या है, के आधार पर क्या होगा बताने अर्थात भविष्यवाणी करने का में समर्थ है। अन्य शब्दों में इस शास्त्र में अपने वर्तमान ज्ञान भंडार के आधार पर भविष्य की ओर संकेत करने की क्षमता है। अमुक घटनाओं का अमुक परिणाम निकलता है, यह निश्चित है और यह समाजशास्त्र में संभव है, इसलिए इसकी प्रकृति को वैज्ञानिक कहा जाता है। समाज में वर्तमान में होने वाले परिवर्तनों को ध्यान में रखकर समाजशास्त्र में ये बता सकता है कि इसमें सामाजिक व्यवस्था का रूप क्या होगा। सामाजिक व्यवस्था का रूप क्या होगा, जाति व्यवस्था किस रूप में रहेगी और परिवारों के कौन से प्रकार विकसित होंगे। ये हम तब बता सकते हैं जब समाज में जो घटनाएँ घटित होती हैं, जो व्यवस्थाएँ बनती हैं और बिगड़ती हैं, उनके आधार पर भविष्य की ओर संकेत किया जा सकता है। ऐसा समाजशास्त्र में संभव है। जैसे दुर्खीम ने आत्महत्या के सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया, उसके आधार पर भी भविष्यवाणी की जा सकती है कि जहाँ पर धर्म का प्रभाव कम रहेगा, निश्चित रूप से वहाँ सुसाइड ज़्यादा होंगी।
किस प्रकार की सामाजिक व्यवस्था बनती है, कौन से सामाजिक नियम लगाने से क्या सामाजिक व्यवस्था कायम होगी, ये सब घटनाएँ हम घटनाओं की हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। इस प्रकार उपयुक्त विवरण जो स्पष्ट किया है, इन सभी विशेषताओं के आधार पर जो विज्ञान के लिए आवश्यक है, उसमें स्टीवर्ट एवं ग्लिन ने समाजशास्त्र की पद्धति को वैज्ञानिक माना है, क्योंकि इसकी पद्धति और प्रवृत्तियाँ वैज्ञानिक हैं। स्पष्ट है कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है, इसमें विज्ञान के सभी आवश्यक तत्व मौजूद हैं, इसलिए इसकी प्रकृति वैज्ञानिक है। धन्यवाद छात्रों, जय हिंद, जय भारत।